नमस्ते साथियों, फिर से स्वागत है आपका। साथियों, भगवान शिव को चढ़ाया जाने वाला कांटेदार फल धतूरा आम तौर पर जहरीला और जंगली फल माना जाता है और यही कारण है कि शिव जी की पूजा के अलावा इसका प्रयोग किसी भी काम में नहीं किया जाता। लेकिन क्या आपको पता है कि धतूरा हमारे स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद होता है? नहीं ना? साथियों, इसके फायदों को जानने के बाद यह धतूरा भी आपकी पसंद बन जाएगा और इसे अमृत मानने लगेंगे आप। तो आइए जानते हैं धतूरा के फायदों के बारे में। पहला फायदा, ये गंजापन दूर भगाए। जिन लोगों के बाल झड़ चुके हैं और वो गंजेपन का शिकार हो रहे हैं, उनके लिए धतूरे के बीज बहुत फायदेमंद होते हैं। जी हाँ, धतूरे का तेल गंजेपन वाले हिस्से पर लगाने पर कुछ ही दिनों में उस जगह नए बाल उगने शुरू हो जाते हैं। इसके रस को सिर पर मलने से न केवल डैंड्रफ खत्म होती है, बल्कि गंजेपन से भी छुटकारा मिलता है। धतूरे का तेल नहीं है तो आप धतूरे के बीजों को पीसकर पाउडर बना लें, फिर इस पाउडर को पानी के साथ मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें और अपने सिर पर लगाएं। कुछ ही दिनों में फायदा मिलेगा। दूसरा फायदा, ये अर्थराइटिस के दर्द से बचाएं। धतूरा अर्थराइटिस से परेशान लोगों के लिए एक रामबाण की तरह है। दर्द की हालत में धतूरे के फल का रस निकालकर उसे तिल के तेल में पकाइए। पकाते पकाते जब केवल तेल रह जाए तो उस तेल को किसी बोतल में सुरक्षित रख लें और इस तेल से मालिश करें। जोड़ों और दर्द वाले हिस्सों पर अच्छे से मालिश करने के बाद धतूरे का पत्ता बांध लें। इससे अर्थराइटिस की समस्या ठीक हो जाती है। दर्द से राहत पाने के लिए धतूरे के रस को तिल के तेल में मिलकर गर्म करें और दर्द वाली जगह पर मालिश करें। नियमित रूप से धतूरे के रस और तिल के तेल की मालिश करने से जोड़ों की समस्या और गठिया जैसी समस्याओं से न केवल काफी हद तक निजात पाई जा सकती है, बल्कि इस रोग को पूरी तरह से मिटाया भी जा सकता है। तीसरा फायदा, ये मूड को करे फ्रेश। धतूरा तनाव को कम करने में असरदार है। यह शरीर में ऐसे हार्मोन को रिलीज होने में मदद करता है जो तनाव को कम करने और मन को शांत करने में मददगार होते हैं। जो लोग तनाव से ग्रस्त रहते हैं, उनके लिए थोड़ी थोड़ी मात्रा में धतूरे के बीजों का धुआं लेना उनके मूड में सुधार ला सकता है और डिप्रेशन से राहत मिल सकती है। चौथा फायदा, ये जुएं दूर भगाए। धतूरा जुओं से छुटकारा पाने का बहुत अच्छा इलाज है। सिर में जुएं होने पर आधा लीटर सरसों के तेल में 250 ग्राम धतूरे के पत्तों का रस और इतनी ही मात्रा में पत्तियों का पेस्ट मिलाकर धीमी आंच पर पका लें और उबालते उबालते जब केवल तेल रह जाए तो इसे बोतल में भरकर रख दें। अब इस तेल का इस्तेमाल अपने बालों में सिर धोने से कुछ घंटे पहले करें, जुएं समाप्त हो जाएंगी। पांचवां फायदा, ये मिर्गी का इलाज भी है।
मिर्गी का दौरा पड़ जाने पर लोग अक्सर जूता सूंघाने लगते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि धतूरे की जड़ को सूंघने से भी मिर्गी शांत हो जाती है। मिर्गी से पीड़ित लोगों को इसकी जड़ सुंघाना काफी फायदेमंद होता है। छठा फायदा, ये प्रजनन क्षमता बढ़ाए। प्रजनन क्षमता को बढ़ाने के लिए धतूरे के बीजों का इस्तेमाल प्राचीन समय से किया जा रहा है। इसके इस्तेमाल से यौन ऊर्जा, कामेच्छा और प्रजनन क्षमता को बढ़ावा मिलता है। धतूरे के बीजों को दूध या पानी के साथ लेने से प्रजनन अंगों में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे यौन शक्ति मजबूत होती है। सातवां फायदा, ये दमा से भी राहत देता है। जिन लोगों को दमा की शिकायत है, उनके लिए धतूरा बहुत ही फायदेमंद है। इस समस्या के उपाय में धतूरे का धुआं इस्तेमाल किया जाता है। धतूरे में एंटीस्पास्मोडिक प्रभाव होते हैं, जिसके कारण यह अस्थमा के इलाज में असरदार होता है। धतूरा के इस्तेमाल से खांसी कम आती है। इसे इस्तेमाल करने के लिए धतूरे को अपामार्ग और जवासा नामक जड़ी बूटी के साथ मिलाकर चूरन बना लें। अब रोजाना इसकी महक सूंघने से समस्या दूर हो जाएगी। आठवां फायदा, अनिद्रा को दूर करता है। धतूरा अनिद्रा की समस्या से निजात दिला सकते हैं। इसमें मौजूद शामक गुण अच्छी नींद लेने में सहायक होते हैं। यह नसों को आराम दिलाने, हार्मोनल रिलीज को प्रेरित करने, सूजन और दर्द को कम करने में भी कारगर हैं। धतूरा नींद की गड़बड़ी से पीड़ित लोगों को आरामदायक नींद दे सकता है। तो साथियों, ये थे धतूरे के फायदे और अब इसके नुकसान भी जान लीजिए। तो ये हैं धतूरे के नुकसान। पहला नुकसान, त्वचा पर धतूरा लगाने से खुजली जैसी समस्या हो सकती है, क्योंकि इनमें एंटीकोलिनर्जिक नाम का रसायन होता है। दूसरा नुकसान, धतूरे का जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल करने से धुंधला दिखाई देने की समस्या हो सकती है। तीसरा नुकसान, जी मिचलाना, हाई ब्लड प्रेशर की परेशानी हो सकती है। चौथा नुकसान, धतूरे के पत्तों का रस आंखों के लिए बहुत ही हानिकारक है। तो साथियों, ये थी धतूरे के फायदे और नुकसानों की बात। इसको आजमाने से पहले किसी योग्य स्वास्थ्य विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से सलाह जरूर लेनी चाहिए, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं। तो साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तथा शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। डिस्क्लेमर, सलाह सहित वीडियो की यह सामग्री केवल आपके सामान्य ज्ञान के लिए ही इंटरनेट से जुटाई गई है। यह किसी भी तरह से चिकित्सकीय सलाह नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी स्वास्थ्य विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श अवश्य करें। BR GK PEDIA इस जानकारी की सत्यता का कोई भी दावा नहीं करता है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।